नमस्ते प्रियजनों, RightView Astro चैनल पर आपका स्वागत है। धनु राशि वालों के लिए मार्च 2022 ज्योतिष अनुसार कैसा रहेगा, मार्च में आप क्या अनुभव करोगे, इसी की चर्चा इस वीडियो में होगी। इसमें सभी ग्रहों के गोचर का प्रमुख फल और अंत में मार्च 2022 की आपके राशि अनुसार शुभ अशुभ तारीख आप जान सकते हैं। मैं सिर्फ महत्वपूर्ण बात ही करता हूं, इसलिए अंत तक बने रहिए। मासिक राशिफल में सभी ग्रहों के गोचर फलों की चर्चा होगी। कुछ ग्रहों के गोचर फलों में शुभ अशुभता में विरोधाभास लगेगा, लेकिन ऐसे कालखंड में मिश्र फलों का अनुभव होता है, इसे याद रखिए। राशिफल को अधिक सटीकता से समझने के लिए आपकी लग्न राशि और आपकी जन्म राशि, ऐसे दोनों राशिफल अवश्य देखिए। अगर आपको अपनी राशि की जानकारी नहीं है, सिर्फ तभी नाम राशि अनुसार भी देख सकते हैं। मार्च 2022 में आपके राशि स्वामी देवगुरु बृहस्पति कुंभ राशि में आपकी धनु राशि से पराक्रम भाव में गोचर जारी रखेंगे। देवगुरु के इस गोचर में बेहद कोशिश करने पर भी सफलता ना मिलना क्या होता है, इसका अनुभव आप कर चुके होंगे। धन संपत्ति को लेकर चल रही परेशानियों से निपटने के लिए आपके प्रयास मार्च में भी जारी रहेंगे। परिवार में सुख शांति बनाए रखने के लिए आपके प्रयास ना काफी महसूस होंगे। कुछ करीबियों के बिछड़ने से आप दुखी रहेंगे। नौकरी व्यवसाय में आपका ग्राफ थोड़ा नीचे की ओर जाता हुआ दिखाई देगा, लेकिन इस समय पर यात्राएं आपके लिए संतोषजनक रहेगी। शनिदेव मार्च 2022 में मकर राशि में ही रहने वाले हैं। साढ़े साती का अंतिम दौर चल रहा है। अब तक आप धन संपत्ति की कमी, पारिवारिक कलह, इनकम में कमी, आने वाला पैसा कहीं अटके रहना, सुख शांति की कमी, मान सम्मान में कमी, ऐसा सब कुछ अनुभव कर चुके होंगे। लेकिन अब इसमें कुछ कमी आएगी। आपके धन संपत्ति, व्यावसायिक कार्यक्षेत्र, नौकरी में भी आपको कुछ स्थिरता महसूस होगी। राहु का वृषभ राशि में षष्ठ भाव का गोचर आपकी हिम्मत बढ़ा के रखे है, तो केतु वृश्चिक राशि में बारहवां होने से आकस्मिक खर्चों के कारण आपको चिंतित कर रहा है। देवगुरु बृहस्पति, राहु केतु और शनिदेव लंबे समय तक हमारे जीवन को प्रभावित करते हैं और फलों की दिशा भी निश्चित करते हैं। लेकिन मासिक राशिफल पर बाकी बचे ग्रहों का प्रभाव अधिक रहता है, इसलिए आगे का राशिफल और ज्यादा महत्वपूर्ण है। ऐसे ही ज्योतिष शास्त्र के संदर्भ में महत्वपूर्ण जानकारी प्राप्त करने के लिए मेरे इस RightView Astro चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन भी दबाइए। मेरे इस चैनल पर आप सही दृष्टिकोण से ज्योतिष ज्ञान प्राप्त कर सकते हो और साथ ही बिल्कुल सरल शब्दों में आसानी से सीख भी सकते हो। शुरू से अंत तक अवश्य देखिए। अगर आपको पसंद आए तो लाइक और कमेंट भी जरूर कीजिए।
मासिक राशिफल पर सर्वाधिक प्रभाव रखने वाले सूर्यदेव का गोचर 14 मार्च तक आपके राशि स्वामी के साथ कुंभ राशि में रहेगा, जो आपके लिए सहायक सिद्ध होगा। आपके क्षमताओं में वृद्धि होगी, सम्मानजनक स्थितियां प्राप्त होंगी, अधिकारों में वृद्धि होगी, प्रयासों में सफलता मिलेगी, आपका प्रभाव बढ़ेगा। मार्च के उत्तरार्ध में सूर्यदेव मीन राशि में प्रवेश करेंगे और आपके सुख स्थान में गोचर करेंगे। इसलिए मध्य मार्च के बाद आपको अपने स्वास्थ्य का अधिक ध्यान देना होगा। कुछ जिम्मेदारियां बढ़ने से आपके सुख शांति में कमी आएगी। घर या जमीन जायदाद के विषय में कुछ समस्याएं सुलझाने के लिए आपको जद्दोजहद करनी होगी। शुक्रदेव संपूर्ण मार्च 2022 में मकर राशि में शनिदेव के साथ आपके राशि से धन भाव में गोचर करेंगे। शुक्रदेव के प्रभाव के कारण परिवार में प्रेम भरा माहौल रहने से आपको पारिवारिक सुख की अनुभूति होगी। निवेश के कारण धन लाभ होगा, धन संपत्ति में वृद्धि होगी, प्रियजनों से कुछ मूल्यवान गिफ्ट मिल सकता है। मंगल भी संपूर्ण मार्च में शुक्र और शनिदेव के साथ मकर राशि में ही गोचर करेंगे, इसलिए मार्च में खर्चे भी होंगे। साथ ही आपके साथ विश्वासघात के कारण नुकसान की संभावना बनी रहेगी। परिवार में कलह की स्थिति उत्पन्न हो सकती है। आपको अपने गुस्से पर नियंत्रण रखते हुए संयमित वाणी का प्रयोग करना होगा, अन्यथा आपके शत्रुओं में वृद्धि हो सकती है। संतान से मतभेद हो सकते हैं। दुर्घटना की संभावना रहने से वाहन चलाते समय सतर्क रहना है। 6 मार्च तक बुध भी मकर राशि में ही रहने से किसी भी तरह के वाद विवाद में आप आपा खो सकते हैं और जो नहीं बोलना चाहिए ऐसे शब्द आपके मुंह से निकल सकते हैं, जिससे आपके सम्मान को धक्का लगेगा। 6 से 24 मार्च तक बुध कुंभ राशि में बृहस्पति के साथ पराक्रम भाव से गोचर करेंगे। मार्च 2022 के इस बीच के कालखंड में बुध के प्रभाव के कारण आपको शत्रु भय लगा रहेगा। अपने आप पर आप कुछ प्रेशर महसूस करोगे। करीबियों से शत्रुता बढ़ेगी। आपको बहुत सतर्क रहना होगा। 24 तारीख के बाद आखिरी सप्ताह में बुध मीन राशि में आपके राशि से चतुर्थ भाव में गोचर करने से व्यापार व्यवसाय में कुछ राहत की सांस मिलेगी, धन प्राप्ति होगी, अच्छे हितैषी मित्र बनेंगे, कुछ खुशियां मिलने से मन प्रसन्न होगा। इस तरह से सभी ग्रहों के राशि गोचर अनुसार फल आपको प्राप्त होंगे। अब संपूर्ण मार्च महीने में आपके लिए शुभ और अशुभ दिन कौन से हैं, इसे भी नोट कर लीजिए, क्योंकि इससे राशिफल में बताए शुभ फल आपको कब प्राप्त होंगे और अशुभ फलों के कारण आपको कब सतर्क रहना है, इसे आप आसानी से समझ सकते हैं।
मार्च में 1 से 3, 8 से 13, 18 से 22, 25, 26, 29, 30 तारीख आपके लिए शुभ है। 13 से 15 और 22 से 24 तारीख आपके लिए अशुभ है। कुछ इसी तरह से मार्च 2022 में आप अनुभव करोगे। अभी के लिए इतना ही। RightView Astro चैनल देखते रहिए, सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और कमेंट भी कीजिए। धन्यवाद।